दोस्तों पवन सिंग भोजपुरी फिल्मों के जाने माने अभिनेता हैं। अपनी आवाज और अभिने से वो बिहार, उत्तर प्रदेश सहित, देश भर में फैले अपने फैंस के बीच लोकप्रिये हैं। पवन सिंग ने अपने करियर की शुरुवात एक गायक के तौर पर की थी। बाद में उन्होंने अपनी किस्मत अभिने के क्षेत्र में भी आजमाई जिसमें वो सफल रहे। उन्हें सबसे ज्यादा लोकप्रियता अपने गानों से मिली है। पवन सिंग ने भोजपुरी सिनेमा जगत में नाम के साथ साथ खूब दौलत भी कमाए है। पवन सिंग कैसी लाइफ जिते हैं वो हम आपको आज के इस वीडियो बताएंगे तब तक आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए, बीना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। फिल्म इंडस्ट्री के पावर स्टार कहे जाने वाले सिंगर और एक्टर पवन सिंग अपनी परसनल लाइफ को लेकर हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं। हाट बाट किसी बॉलिवुड स्टार से कम नहीं है। वह लगजरी लाइफ जीते हैं और आलिशान घर में रहते हैं। जिसकी कीमत करोडों रुपया है। दोस्तों आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक उनकी नेट वर्थ करीब 37 करोड रुपये है। जानकारी के मुताबिक उनके पास 4 करोड रुपये के बंगले हैं। पवन सिंग को लगजरी गाडियों का बहुत ज्यादा शौक है और ये बात उनके कार कलेक्शन को देख कर कहा जा सकता है। उनके पास एक मर्सिडीज है। इस गाड़ी की कीमत लगभग 55-85 लाग के बीच बताई जाती है। पवन सिंग के पास टॉयोटा फॉर्चूनर है जिसकी कीमत 32 लाग रुपय बताई जाती है। उनके पास महिंद्रा स्कॉर्पियों की भी एक गाड़ी है। इसकी कीमत 10 ल स्कॉर्ट्स के मुताबिक पवन सिंग अपनी हर फिल्म के लिए लगभग 50-60 लाग रुपय लेते हैं। दोस्तों एक बात बहुत कम लोगों को पता होगा कि पवन सिंग घोड़ों का भी शौक रखते हैं। उनके पास एक बेश कीमती घोड़ा भी है जो देखने में काफ साल 2007 में रिलीज हुआ था। इस गाने पर 222 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज है। उन्होंने साल 2004 में रंगली चुनरिया तोहरे नाम से अभिनय में हाथ आजमाया। जिसके बाद उन्होंने पीछे पलट कर नहीं देखा और आज एक सफल एक्टर के साथ साथ सफल सिंगर भी हैं। दोस्तों आशा करता हूँ कि आज के ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लायक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब हमारे लि वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद।